विक्रम अहाके, जिन्होंने आज सबसे बड़ी खबर बनाई है, राजनीतिक खबर। संजना हमारी जो सहयोगी रंजना है उनके साथ जुड़े हुए हैं, सीधे हम रुख करेंगे। रंजना, ओवर टू you, जरा पूछिए विक्रम जी से ऐसा क्या हुआ। हमने ये भी सुना है कि वो काफ़ी ये निर्णय लेने के बाद रोते रहे, ऐसी भी खबरें मिली हैं कि आंसू बहाते रहे वो। तो उनसे उस पूरी कहानी को समझिए ज़रा कि ऐसा क्या हुआ कि चंद दिनों पहले बड़े तामझाम के साथ जो शख्स बीजेपी में आया उसने अब बीजेपी को अलविदा कह दिया, और वो भी मतदान वाले दिन, आज ही का दिन चुना। जी
जी सर बिल्कुल आज का दिन बेहद महत्वपूर्ण है क्योंकि मतदान है, लेकिन आज के दिन एक बड़ा उलटफेर भी यहाँ पर हुआ है क्योंकि कुछ दिन पहले अहाके जी आप बीजेपी में गए थे और जब मैंने आपसे बात की थी आप लगातार यही कह रहे थे कि विकास को लेकर हम बीजेपी में आए हैं, जो तस्वीर आप चाह रहे थे वो नजर नहीं आई, लेकिन अचानक से 15 दिन हुए हैं अभी और मन कैसे बदला आपका? अचानक से कांग्रेस में ही वापसी का फैसला क्यों लिया आपने? क्या उधेड़बुन है जो आपके मन में चल रही थी?
देखिए, उस समय अपनी जब चर्चा हुई थी आज से 20 दिन पहले, मैंने कहा था कि छिंदवाड़ा के विकास को लेकर हमने निर्णय लिया, क्योंकि हमारी नगर निगम के 14 पार्षद भारतीय जनता पार्टी में मेरे से पहले शामिल हो चुके थे। तो मानसिक रूप से मेरे ऊपर भी एक ये जिम्मेदारी बन रही थी कि मैं भी उनके साथ जाऊं और छिंदवाड़ा की जनता ने जो मौका दिया उस पर हम काम करें। लेकिन इसी के चलते हमने दिमागी स्तर पर एक राजनीतिक रूप से निर्णय लेते हुए मैं भाजपा में शामिल हुआ। लेकिन जब मैं शामिल हुआ तो एक इंसानियत के तौर पर, एक मानव स्वभाव के नाते मेरे दिल में एक चीज़ें जहन में आ रही थी कि कमलनाथ जी की वजह से आज जो कुछ हूँ मैं उनकी वजह से हूँ, नकुलनाथ जी की वजह से हूँ। और उन्होंने इन 10-12 सालों में एक परिवार के मुखिया के रूप में मुझे सवारा, एक गांव से लेके छिंदवाड़ा का महापौर, मेयर, बेटर से लेके मेयर तक बनाया। चूँकि ये चीज़ें खटक रही थी, अगर अब किसी राजनीतिक विचारधारा से हम बदल के जाएं तो निश्चित तौर पर बहुत सारी चीज़ें बदलती है। फोटो
मन में कहीं एक भारीपन था और आप जब आप बीजेपी में गए थे सुना था आपने बहुत रोया आपने रात पर, या अभी आप जब वापस आने का फैसला ले रहे थे तब आपको हल्का महसूस हुआ है?
बिल्कुल, जिस दिन से मैं ज्वाइन किया था उस दिन से आज तक कभी चैन की नींद नहीं सोया। अगर मैं गाड़ी में बैठता तो ऐसा लगता था कि ये सब कमलनाथ जी की दी हुई है, या अगर बंगले में हूँ तो ये सब उनका दिया हुआ है। तो चीज़ें हो रही थी, लेकिन इन 20 दिनों में निर्णय लेते लेते आज ऐसा समय आया कि अगर मैं आज निर्णय नहीं ले पाया तो आने वाले समय में मैं खुद को भी माफ़ नहीं कर पाऊंगा। और इंसानियत होने के नाते हमेशा वो चीज़।
कमलनाथ जी या नकुलनाथ जी की तरफ से कोई दबाव तो नहीं था, और ये निर्णय लेने के बाद उनसे चर्चा हुई?
जी जी, नकुलनाथ या कमलनाथ की तरफ से कोई दबाव था? क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि आपके ऊपर प्रेशर था और दूसरी बीजेपी का भी प्रेशर था आपके ऊपर, लेकिन अभी जब बात हुई है आपकी उनसे या फिर मुलाकात हुई है, क्या कुछ अभी चीजें हुई हैं अभी इस बीच में?
अभी किसी की तरफ से कभी भी कोई दबाव नहीं हुआ। जब मैं बीजेपी
अभी कमलनाथ की तरफ से या नकुलनाथ की तरफ से कोई प्रेशर?
अभी कोई चर्चा नहीं हुई, कोई प्रेशर नहीं है उनसे, तो दिल के रिश्ते जुड़े हैं, इसलिए मैंने ये सारी चीज़ें दिल से फैसला लेकर, उस समय जो फैसला लिया था वो दिमाग से लिया था, आज जो फैसला लिया हूँ दिल से लिया हूँ और आज के फैसले से मैं संतुष्ट हूँ।
इसके बाद तो कभी ऐसा नहीं होगा कि आप दल बदल फिर आप बीजेपी में जाने का मन बनाए, कभी ऐसा होगा कि आप नहीं?
अब तो सवाल ही पैदा नहीं होता, जो है जिएंगे तो यहाँ, मरेंगे तो यहाँ।
तो अभी जब आपने बीजेपी से किनारा किया, आप वापस से कांग्रेस में, कोई बीजेपी के लीडर से आपकी बात हुई, कुछ आपने चर्चा की थी कि क्यों आप वापस जा रहे हैं, ऐसा कुछ आपने उनको बताया है?
नहीं, अभी किसी से कोई ऐसी चर्चा नहीं हुई। और चूँकि 15 दिन के 20 दिन के माहौल में जब मैं वहाँ गया भी, तो हम किसी भी नए परिवार में जाओ तो एक एडजस्ट होने में भी समय लगता है, हमारी विचारधाराएं अलग रहती है, लोग अलग रहते हैं, तो मैं अपने आप को असहज भी महसूस कर रहा था वहाँ पे।
निर्वाचन आपका शुरू, आपको लग रहा है कि आपके संघर्ष की शुरुआत, आपने कहा कि फिर से हो सकती है, एक बार फिर से आपको संघर्ष करना पड़ेगा?
निश्चित तौर पर आने वाले समय में परिस्थितियाँ कैसी भी निर्मित हो सकती है, हो सकता है पद से हटना पड़े, लेकिन चीज़ें आज सब कुछ कमलनाथ जी की, नकुलनाथ जी की वजह से थी, तो आज मेरा सब कुछ उनको अर्पण है और फिर जो परिस्थितियाँ होंगी उसके बाद से चालू करेंगे, संघर्ष करते रहेंगे। अच्छा, मैं आपके माध्यम से एक लाइन भी याद आ गई मुझे, जब मैं चुनाव लड़ रहा था उस समय मैंने लाइन कहा था कि सत्ता का मुझे कोई शौक
जो और नेताओं ने रंजना दल बदला है उनसे क्या कहेंगे? हालांकि ये सबका इंडिविजुअल निर्णय है, उन्होंने अपने अपने फैसले किए हैं, लेकिन कई युवा नेता भी हैं जो कांग्रेस से छिंदवाड़ा में दीपक सक्सेना गए हैं। क्या कोई अपील करना चाहेंगे दीपक सक्सेना से विक्रम अहाके?
से नाता, इस तरीके का कुछ था, तो वही परिस्थिति आज निर्मित हो रही है।
आपके छिंदवाड़ा के बहुत सारे लीडर्स हैं जो बीजेपी में गए, आप तो लेकिन दल बदल करने वाले नेताओं से आप क्या कहेंगे? क्योंकि अभी हाल ही में दीपक सक्सेना ने भी किया, उनके बेटे ने भी किया, कई और जो यहाँ से नेता हैं वो भी पहुंचे हैं बीजेपी में।
देखिए, ये सबके अपने अपने निर्णय हैं। मैं आज का जो निर्णय है वो भावुक होकर मैं अपना निर्णय ले रहा हूँ और दिल से निर्णय ले रहा हूँ। ये राजनीतिक निर्णय नहीं है। हो सकता है राजनीतिक रूप से गलत निर्णय हो या हो सकता है उस दिन का गलत निर्णय हो, लेकिन एक अच्छे इंसान के तौर पे जो आज निर्णय ले रहा हूँ मैं, ये व्यक्तिगत निर्णय है और इससे मैं संतुष्ट हूँ।
तो आपके चेहरे से भी वो तनाव आप अभी दिख रहा है, जैसे सर अगर आप देख पा रहे होंगे तो वो जो एक प्रेशर, एक जो टेंशन है वो जरूर विक्रम अहाके जी के चेहरे से नजर आ रही है। तो अब आपको लग रहा है ये तनाव, ये टेंशन सिर्फ इसीलिए था क्योंकि आप विश्वासघात आपने कहा कि जैसा कर रहे थे आप, जिन्होंने आपको परिवार का ही सदस्य माना।
बिल्कुल वो तनाव था और वो जीवन भर रहने वाला तनाव था। अगर आज मैं निर्णय नहीं लेता तो आज मैं अंदर से बड़ा हल्का महसूस कर रहा हूँ कि।
तो हल्का महसूस कर रहे हैं।
बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया रंजना, बहुत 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 ज़बरदस्त बात कर रहे हैं विक्रम अहाके, बहुत शुक्रिया।
इन्होंने कहा कि जिन्होंने
और जिस तरह के द्वंद्व और उहापोह से वो गुजरे हैं, तो वो कह रहे हैं कि बात सही है कि पॉलिटिकली ये डिसीजन करेक्ट है कि नहीं है, ये तो वक्त ही बताएगा, क्योंकि सभी यही कहेंगे कि ये क्या कर दिया विक्रम आपने, अच्छे भले चले गए थे, बीजेपी के साथ चलते तो कई फ़ायदे होते, कई चीज़ें होती, लेकिन विक्रम अहाके ने अपने मन की बात सुनी है, ऐसा दावा वो कर रहे हैं। निशांत बिसेन भी हमारे साथ जुड़े हैं, जिन्होंने सबसे पहले ये खबर ब्रेक की थी। निशांत, आपके पास क्या अपडेट है इस खबर को लेके?
जी बिल्कुल, मैं ये कहना चाहूंगा कि जिस तरीके से ये सरप्राइजिंग तब भी था जब वो बीजेपी में गए थे और उसके बाद सरप्राइजिंग आज भी है जब वो उन्होंने वापस कांग्रेस का रुख किया है। से जानता हूं जब वो यूथ कांग्रेस की राजनीति करते थे, कमलनाथ उस समय भी उन्हें स्नेह करते थे, इस कदर स्नेह करते थे कि वो उन्हें आदिवासी अंचलों की जिम्मेदारी दिया करते थे। एक दौरे में मैं कमलनाथ जी के साथ, विक्रम भाई भी साथ ही थे, अमरवाड़ा क्षेत्र में हम थे, तभी मैं समझ गया था कि कमलनाथ उनमें संभावना देख रहे हैं। उसके एक साल बाद ही उन्हें नगर निगम का महापौर बना दिया गया। पूरे देश भर में उन्होंने सुर्खियां बटोरी थी। इस इलेक्शन में बहुत सारे लोग कांग्रेस छोड़कर गए, लेकिन विक्रम अहाके का जाना बहुत ही एक ऐसा एलिमेंट था जिसने सभी को चौंकाया। वो इसलिए क्योंकि उसके पहले विक्रम की कोई बहुत विशेष पहचान नहीं थी, लेकिन एक पहचान मिली और राष्ट्रीय फलक पर वो पहचान मिली। तो आज बस यही कहा जा सकता है कि बीते 15 दिन का दौर यकीनन विक्रम अहाके के लिए मुश्किल भरा रहा होगा। और आज जैसा कि उन्होंने कहा कि वो पिछले 15 दिनों से पूरी नींद नहीं सो पाए हैं, वो रोते थे, और अगर आज वो ये निर्णय नहीं लेते तो जीवन भर खुद को माफ नहीं कर पाते। एक गिल्ट जो उनके अंदर का है वो हमेशा उनके साथ चलता। तो विक्रम ने उस बोझ को आज अपने मन से, अपने सीने से हटाया है। और विक्रम जिस नाम का अर्थ ही बहादुरी होता है, शूरता होता है, पराक्रम होता है, तो आज उनने खुद पर पराक्रम दिखाया है, खुद पर विजय पाने की कोशिश की है। और कितना चुनौतीपूर्ण है, उनका पॉलिटिकल करियर आज खतरे में है एक तरीके से। अगर उन्हें कांग्रेस स्वीकार नहीं करती है तो क्या होगा, लेकिन इसकी भी उन्होंने परवाह नहीं की है और अपने मन की सुनी है। तो एक 32 से 34 साल के युवा के निर्मल मन को आज हम देख पा रहे हैं। वो राजनीति में है, ये अलग बात है, लेकिन छिंदवाड़ा के एक प्योर आदिवासी गोल्डन हार्ट युवा को आज हम देख पा रहे हैं। और विक्रम ने जो किया है इसके दूरगामी परिणाम क्या होंगे ये नहीं जानता मैं, लेकिन एक बार आज वो फिर सुर्खियों में है। शरद जी।
निश्चित तौर पर, और ये बात समझ में आती है कि उन्होंने ये निर्णय अपने दिल से लिया है। और एक शेर बड़ा खूबसूरत है इसी ज़मीन पर कि अच्छा है दिल के साथ रहे पास बाने अक्ल, लेकिन कभी कभी इसे तन्हा भी छोड़ दे। हमेशा अक्ल से सोचना जो ये शेर बात कह रहा है कि हमेशा दिल के साथ अक्ल रहे अच्छी बात है, लेकिन कभी कभी दिल को तन्हा भी छोड़ देना चाहिए। तो शायद यहाँ अक्ल को उन्होंने हटा दिया और आगे बढ़े।